बच्चों Question number 4 देखिएगा, इसमें क्या दिया है कि ratio of consecutive angles of a quadrilateral is one is to two is to three is to four, then find the measure of its each angle. फिर उसके बाद हमें क्या बताना है, write with reason what type of a quadrilateral it is. यानी कि आप सपोज करो कि आपके पास एक Quadrilateral है, जैसे कि मैंने इधर बना लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा इसके जो कॉन्जिक्यूटिव एंगल्स है ना बच्चों, उनका रेशियो हमारे पास है। कॉन्जिक्यूटिव एंगल्स का मतलब क्या, जैसे कि देखो कॉन्जिक्यूटिव यानी क्या होता है, लाइन से, जैसे एंगल ए के बाद क्या आएगा बच्चों, एंगल बी आएगा, एंगल बी के बाद सी आएगा और एंगल सी के बाद डी आएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको रेशियो दिया गया है। क्या दिया है बच्चों रेशियो, यहाँ पे देखो one is to two is to three is to four. तो इसकी मदद से आपको क्या करना है, इस Quadrilateral में हर एक एंगल का मेजर आप लोगों को बताना है और फिर उसके बाद आपको ये भी बताना है कि ये जो आपका Quadrilateral है वो किस टाइप का Quadrilateral है, ठीक है। तो चलिए अभी हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले लिखते हैं कि सपोज, आप सपोज करो कि A B C D is a Quadrilateral, ठीक है। ये क्या है, ये Quadrilateral है, ऐसा हम मान लेते हैं, बराबर। और हमने फिगर भी बना लिया है, आप लोग देख सकते हो, ठीक। तो देखो बच्चों यहाँ पे ना क्या दिया है, ये रेशियो दिया है कॉन्जिक्यूटिव एंगल्स का। तो यहाँ पे हम लिखते हैं angle A is to angle B is to angle C is to angle D. कितना दिया है बच्चों, देखो यहाँ पे one is to two is to three is to four लिख देते हैं हम, ठीक। अब देखो बच्चों हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे ना, कॉमन मल्टीपल एक्स ले लेंगे, बराबर। तो अभी होगा क्या, देखो यहाँ पे हम लिखते हैं कि let angle A, angle A हमको क्या मिलेगा, देखो इधर क्या है 1 है ना, तो 1 का मल्टीप्लाई अगर एक्स में किया जाएगा तो क्या आएगा बच्चों, एक्स आएगा। फिर उसके बाद एंगल बी, यहाँ पे क्या है 2 है ना, तो 2 का मल्टीप्लाई एक्स में करोगे तो टू एक्स हो जाएगा। फिर उसके बाद एंगल सी क्या है 3, तो 3 का मल्टीप्लाई एक्स में कर दो थ्री एक्स हो जाएगा। और एंगल डी 4 का मल्टीप्लाई एक्स में कर दो तो फोर एक्स हो जाएगा। इसको आप लोग लिख दीजिएगा इक्वेशन नंबर 1, ठीक है बच्चों, इतनी बात समझ में आई। अब देखिए आप लोग को एक बात बताती हूँ, हम जानते हैं कि जो हमारा Quadrilateral होता है उसके अगर हम सारे एंगल्स को क्या करें, प्लस करें तो आंसर कितना आता है, 360 डिग्री आता है। ये आप लोगों ने प्रॉपर्टी पढ़ी है कि नहीं, है ना, समझ रहे हो कि नहीं। जैसे देखो आपको बताती हूँ, ये आपका Quadrilateral है, अगर हम इसके सभी एंगल्स को सम करें तो कितना आंसर आएगा, 160, 160 नहीं कितना, 360, ठीक है। अच्छा ये होता कैसे वो भी जान लो। देखो इसके एंगल, इसके अंदर कितने ट्रायंगल्स है, दो ट्रायंगल्स हैं, बराबर। अब देखो हमने, अ, सीखा हुआ है कि ट्रायंगल के अंदर जो भी आपके एंगल्स होते हैं अगर हम इन सभी को प्लस करें तो 180 होता है। तो ये वाला 180, ये वाला 180, दोनों मिला करके क्या हो जाएगा, 360 होगा कि नहीं, ठीक है। तो बस ये यहीं से आया है। तो चलिए अभी हम लोग क्या लिखेंगे, Angle A plus angle B plus angle C plus angle D, ये सभी का सम कितना होगा? 360 डिग्री। इसका रीज़न क्या लिखोगे? तो ये प्रॉपर्टी होती है Quadrilateral की, यहाँ पे लिख दीजिएगा property of a Quadrilateral. Okay, अब देखो बच्चों क्या करेंगे हम लोग, वैल्यूज रखते जाएँगे। तो एंगल ए क्या है? एक्स है। फिर एंगल बी क्या है? टू एक्स है। फिर एंगल सी क्या है बच्चों? थ्री एक्स है। एंगल डी ज़रा देख लीजिए, फोर एक्स है। ये चारों का सम कितना होगा? 360। ये सब हमने कहाँ से लिखा? वन से लिखा। यहाँ पे बता दीजिए फ्रॉम वन। ठीक है, अब इन सभी को प्लस करो बच्चों, तो x plus two x plus three x plus four x कितना होगा? चार तीन सात, सात दो नौ, नौ एक दस। तो यहाँ पे आ जाएगा बच्चों ten x which is equal to three hundred and sixty degree. फिर टेन को उधर ले लो तो x which is equal to three sixty upon ten. देखो बच्चों जीरो से जीरो कैंसिल, बोलो कितना आया? थर्टी सिक्स डिग्री, यानी कि x का वैल्यू हमारे पास आ चुका है बच्चों कितना? थर्टी सिक्स डिग्री। ठीक है, अभी इसकी मदद से हम लोग क्या कर, कर सकते हैं, यहाँ पे हर एक एंगल का मेजरमेंट बता सकते हैं। देखो एंगल ए कितना था, यहाँ पे हम लिखते हैं कि now angle A आपका क्या था बच्चों? एक्स था ना, एक्स का वैल्यू इधर रखो, यस थर्टी सिक्स डिग्री आ गया। फिर एंगल बी क्या था? टू एक्स था, तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू रखो टू इंटू थर्टी सिक्स, बोलो कितना आएगा? टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, वन आ गया, टू थ्री ज़ा six one seven, seventy two degree. ठीक है, फिर यहाँ पे ये जो आपका एंगल सी है ये क्या था बच्चों? थ्री एक्स था, बराबर। तो थ्री इंटू एक्स के प्लेस पे थर्टी सिक्स, चलो मल्टीप्लाई करो, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, वन आ गया, थ्री थ्री ज़ा नाइन वन टेन, एक सौ आठ। ठीक है, फिर उसके बाद लास्ट में एंगल डी, एंगल डी क्या था बच्चों? फोर एक्स था, तो यहाँ पर हम लिखेंगे फोर एक्स, एक्स का वैल्यू इधर रखो, four into thirty six multiply करो, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, फिर थ्री फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व टू फोर्टीन, यानी कि वन हंड्रेड एंड फोर्टी फोर। तो देखो बच्चों यहाँ पे हमने हर एक एंगल का मेजरमेंट बता दिया, यहाँ पे लिख देते हैं यह आपका थर्टी सिक्स डिग्री है और एंगल बी है सेवेंटी टू, फिर एंगल सी है आपका एक सौ आठ और ये है एक सौ चौवालीस। ठीक, तो ये जो आपका पहला वाला क्वेश्चन था कि एंगल का मेजरमेंट बताओ, वो तो हमने बड़ी आसानी से बता दिया। अब हमें क्या बताना है कि ये कौन से टाइप का Quadrilateral है, पैरेललोग्राम है या फिर ट्रेपेजियम है। तो चलो बच्चों अभी हम लोग चेक करेंगे, कैसे चेक करेंगे आपको बताती हूँ। देखो यहाँ पे जो एडजेसेंट एंगल्स है ना उनको हम लोग सम करके देखते हैं, अगर वो सप्लीमेंट्री आए तब हम बोल देंगे कि वो क्या है, पैरेललोग्राम, यानी हर एक, मतलब जिधर से भी आप करो, ठीक है, वो सभी एडजेसेंट एंगल्स क्या होने चाहिए, सप्लीमेंट्री होने चाहिए, चाहे वो ये हो, ये हो या फिर ये हो, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं होता है, खाली बस कोई एक ही पेयर, मतलब अपोजिट साइड्स का कोई एक ही पेयर क्या आता है, पैरेलल आता है, तो फिर ऐसे फिगर को हम लोग क्या बोलेंगे बच्चों, तो ट्रेपेजियम बोलेंगे। चलो अभी चेक करते पता चलेगा। एक काम करते देखो, एंगल ए और एंगल डी को प्लस करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं angle A plus angle D कितना हो जाएगा, एंगल ए कितना है बच्चों 36 डिग्री और एंगल डी कितना है 144, दोनों को प्लस करो फटाफट से, तो छः चार दस है ना, दस का यहाँ पे आ जाएगा ज़ीरो का ज़ीरो, फिर वन, चार तीन सात एक आठ, एक सौ अस्सी। देखो बच्चों मैंने इन दोनों को प्लस किया तो क्या आया, 180 डिग्री आया। इसका मतलब आप समझ रहे हो क्या समझे, देखो ये ए बी और डी सी क्या है, पैरेलल है, यहाँ पे हम लिख देते हैं कि therefore A B is parallel to D C, बराबर, इतनी बातें क्लियर है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, इन दोनों को पैरेलल तो ला दिया। अब देखो अगर ये दोनों, ये और ये, अगर ये दोनों पैरेलल आए तब आपका गिवन फिगर क्या हो जाएगा, पैरेललोग्राम। लेकिन अगर ये दोनों पैरेलल, ये पैरेलल नहीं आते हैं तो फिर गिवन फिगर क्या होगा बच्चों, ट्रेपेजियम होगा, ठीक है। तो अभी इसका पता हम कैसे लगाएंगे, चलो ए और बी को प्लस करते हैं, angle A plus angle B, angle A कितना है 36 डिग्री, एंगल बी कितना है बच्चों 72 डिग्री, इन दोनों को प्लस करो तो छः दो आठ और सात तीन कितना होता है दस। देखो बच्चों कितना आ रहा है, 108 डिग्री आ रहा है। वैसे ही अगर आप इन दोनों को भी प्लस करोगे ना तो भी आपको 180 तो मिलने से रहा, नहीं मिलेगा। देखो ना ये सौ, सौ के आगे गया, ये भी 100 के आगे गया, ठीक है, तो आपको 180 नहीं मिलने वाला। इसका मतलब आप समझ रहे हो कि ये वाला जो एंगल, ये वाला जो ए डी है ना बच्चों, ये पैरेलल नहीं है बी सी के, तो क्या लिखेंगे, A D is not parallel to, not parallel to B C, ठीक है, ये इसके पैरेलल नहीं है। और जब ये इसके पैरेलल नहीं है तो फिर हमारा गिवन फिगर क्या कहलाएगा बच्चों, ट्रेपेजियम, क्योंकि यहाँ पे अपोजिट साइड्स का खाली बस एक ही पेयर क्या है, पैरेलल है, बाकी दूसरा वाला तो है ही नहीं, ठीक है। तो ऐसे फिगर को हम क्या कहते हैं, ट्रेपेजियम कहते हैं। तो लास्ट में आंसर कैसे लिखोगे, और यहाँ पे आपको लिखना है कि पहले तो आप वो जो मैंने आपको बताया था, क्या बताया था, ऐसे आप लिख दीजिए कि if, if only one pair of opposite sides, क्या लिखा मैंने देखो, if only one pair of opposite sides of a Quadrilateral, ठीक है, आप ऐसे लिखिए, of a Quadrilateral is parallel, is parallel then it is called a trapezium, ठीक है। और यहाँ पे वही हो भी रहा है बच्चों, यहाँ पे खाली बस एक ही पेयर क्या है और ये पैरेलल है, है ना। तो हम यहाँ पे लिख देंगे कि देयरफॉर, अ, क्या लिखोगे, given quadrilateral is a trapezium, ठीक है। आप ऐसे लिख दीजिए इज अ ट्रेपेजियम, ये ट्रेपेजियम है, बस आप इतना सा लिख दीजिए। इस प्रकार से आपका ये जो Question number 4 है ना बच्चों, ये हो चुका है कंप्लीट। लिख लो इसको, फिर हम लोग चलते हैं आगे। चलिए बच्चों अभी हम लोग Question number 5 देखते हैं। तो देखिएगा इसमें क्या दिया है हमें ना, यहाँ पे Quadrilateral कंस्ट्रक्ट करना है, जिसमें देखो क्या क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है। लेंथ ऑफ बी ए और बी सी कितना है 4.2 सेंटीमीटर। फिर ये जो ए सी है इसका लेंथ कितना दिया है 6 centimetre. Length of A R और सी आर कितना है बच्चों 5.6 सेंटीमीटर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे रफ फिगर बनाएँगे, ठीक है बच्चों। तो देखिएगा आपका फिगर कुछ इस प्रकार से होगा, ठीक है। रफ फिगर कैसा भी हो सकता है, चलेगा। चलो अब देखो यहाँ पे नाम कैसे लिखेंगे, ए आर और सी आर कितना है 5.6 सेंटीमीटर। तो हम लोग नाम पहले लिखते हैं ए आर, नाम क्या है आपके Quadrilateral का, बी ए आर सी। तो अगर यहाँ पे ए है तो इधर आएगा बच्चों बी, ठीक है, बी ए आर और इधर आ जाएगा सी। अब जो भी इंफॉर्मेशन दी गई है इधर आप लिखिएगा। देखिए बी ए और बी सी का लेंथ कितना दिया है 4.2 सेंटीमीटर। तो बी ए और बी सी मतलब क्या, देखो बी ए यानी ये, ये कितना है 4.2 सेंटीमीटर, फिर बी सी यानी ये 4.2 सेंटीमीटर, बराबर। फिर उसके बाद लेंथ ऑफ ए सी, ए सी मतलब बच्चों ये डायगोनल की बात की जा रही है, ये देखो ये कितना है 6 सेंटीमीटर। फिर लेंथ ऑफ ए आर और सी आर यानी कि ए आर और सी आर कितना है 5.6 सेंटीमीटर, ठीक है। तो अभी ये इन्फॉर्मेशन की मदद से आपको Quadrilateral कंस्ट्रक्ट करना है, तो कर सकते हैं बड़े ही आसान तरीके से। कैसे, चलो अब आपको ले लेना है स्केल और फिर क्या लेना है बच्चों, ये आपका कंपास ले लेना है, ठीक है। पहले आप लोग बेस बनाइए, यानी कि ए आर कितना 5.6 सेंटीमीटर। चलिए बना लेते हैं, इसका सॉल्यूशन हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं, ठीक है बच्चों। चलो बना लो फटाफट से, लाइन खींच लीजिए। ये कितना 5.6 सेंटीमीटर, ये क्या है ए आर, बराबर। अब क्या करना है सुनो ध्यान से, अब आपको कंपास ले लेना है बच्चों आपका, और फिर यहाँ पर देखिएगा यहाँ से यहाँ तक का लेंथ कितना है बच्चों 4.2 सेंटीमीटर। तो इसमें आप 4.2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लो और यहाँ पे रखना और फिर एक आर्क लगाना, ठीक है। तो मेरा सपोज करो कि 5.2 सेंटीमीटर, 4.2 सेंटीमीटर आता है कहीं यहाँ पर, ठीक है। इससे कम ही होना चाहिए क्योंकि ये 5.6 है, तो 4.2 मतलब इधर कहीं पे आ जाएगा, ठीक है। देखिए मैंने आर्क लगा दिया, आप लोग भी ये कंपास की मदद से लगा लीजिएगा, ठीक है। लगा लिया। उसके बाद देखो ये कितना है 5.6 सेंटीमीटर है ना बच्चों, तो यहाँ पे रखिएगा और 5.6 सेंटीमीटर का आर्क लगा दीजिए, ठीक है। कहाँ पे रख के, यहाँ पे रख के, चलिए लगाइए मेरे साथ साथ। तो 5.6 सपोज करोगे यहाँ पर आता है, मैंने ये आर्क लगा दिया, ठीक है।
अब क्या करना है, सुनो ध्यान से, आपको बताती हूँ। अब ये वाला जो आपका ए सी है ये कितना है बच्चों, सिक्स सेंटीमीटर है। तो आप एक काम करोगे, ये जो आपका कंपास है इसमें सिक्स सेंटीमीटर का डिस्टेंस लेना है और फिर यहाँ पे रखिएगा, ठीक है, यहाँ पे रखिएगा और बच्चों आप लोग इस प्रकार से आर्क लगाइएगा, आपको बताती हूँ। देखो यहाँ पे रखना और फिर सिक्स सेंटीमीटर के डिस्टेंस लेकर के ऐसे आर्क लगाना। तो जब आप ये आर्क लगाओगे ना बच्चों तो क्या होगा, इस प्रकार से आपको एक इंटरसेक्शन पॉइंट मिलेगा, जैसे मुझे मिला है। यहाँ पे रख करके जब आप लगाओगे तो आपको इंटरसेक्शन पॉइंट मिलेगा। देखो ये वाला मुझे मिला है ना, वैसे ही आपको भी मिलेगा। मिला क्या? अब आप एक काम करो, ठीक है, अभी रुको, अब ना इसको और इसको ज्वाइंट कर दो, फिर देखते हैं आगे क्या करना है। पहले अभी जितना हमको मिला है ना उतना हम लोग ज्वाइंट कर देते हैं, ठीक है। चलिए इतना काम तो हमने कर लिया। अब हमें क्या करना है बच्चों, और ये कितना है 5.6 सेंटीमीटर और ये है आपका 6 सेंटीमीटर, बराबर। अब देखो हमारे पास ए है, बी है और ये सी है, लेकिन एक मिनट, ए बी थोड़े ना था, ये तो आर था, ठीक है, ये था आपका आर, बराबर। तो हमारे पास पॉइंट ए है, आर है और सी है। अभी हमको कौन सा पॉइंट चाहिए बच्चों, बी चाहिए। तो बी कैसे मिलेगा, देखो यहाँ पर हमने ये जो आर्क लगाया था ना, आ, वहाँ पर हम क्या करेंगे, देखो ये कितना है, बी से लेकर के सी तक कितना है, 4.2 सेंटीमीटर है। तो अब आपको क्या करना है, कंपास में 4.2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस लेना है और फिर यहाँ पर रखिएगा और आप लोग ना बच्चों इस प्रकार से यहाँ पे रख करके एक आर्क लगाइएगा, ठीक है। तो जब आप ये आर्क लगाएंगे ना तो कुछ यहाँ पर आएगा। कैसे आएगा आपको बताऊँ, ऐसे करके कुछ तो आएगा। आप लगा करके देखो, 4.2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लो, फिर आप ऐसे आर्क लगाओ तो आपको कुछ यूं मिलेगा, ठीक है। और ये वाला जो है ना, जो हम लगा रहे थे 4.2 का, अ, ले करके, तो ये आर्क को थोड़ा बड़ा करना, ऐसे बड़ा करना, ठीक है। तो जब आप इसको बढ़ाएंगे तो क्या होगा बच्चों, आपको एक इंटरसेक्शन पॉइंट मिलेगा और जो इंटरसेक्शन पॉइंट मिला है आप लोगों को, आप क्या करोगे, इसको इस प्रकार से ज्वाइंट कर दोगे ऐसे, और फिर यहाँ से इसको ऐसे ज्वाइंट कर दो, बस इतना सा ही तो काम है। देखो ठीक है, ये लीजिए जी हमने ज्वाइन कर दिया, बराबर। और ये जो पॉइंट हमको मिला ना बच्चों, ये क्या है हमारा बी, ओके। तो बी ए आर सी हमने बना लिया। ये कितना 4.2 सेंटीमीटर और ये भी कितना है बच्चों 4.2 सेंटीमीटर, ठीक है। समझ में आया कि नहीं, क्या करना है सुनो, एक बार फिर से बताती हूँ, एकदम ध्यान से सुनो। हाँ, सबसे पहले बेस बनाना सिक्स, अ, फाइव पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर का। उसके बाद देखो हम क्या करेंगे, ये कंपास लेंगे, फिर यहाँ पे एक आर्क लगाएंगे और यहाँ पे ये जो डायगोनल दिया गया था इसकी मदद से एक आर्क लगाएंगे, ठीक है। इससे क्या होगा बच्चों, यहाँ पे हमको इंटरसेक्शन पॉइंट मिलेगा, तो इसको और इसको आप लोग ज्वाइन कर देना, ठीक है। तो ये तीन पॉइंट्स तो हमको मिल गए। अब ये चौथा वाला चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, पहले आप यहाँ से एक आर्क लगा दो, फिर यहाँ पे रखो, यहाँ पे एक आर्क लगा दो, इस तरीके से आपको आर्क मिलेगा। फिर इसको और इसको ज्वाइन कर दो, बस इतना सही तो है, ठीक है। तो देख लीजिए फाइनली Question number 5 जो है बच्चों ये आपका कंप्लीट हुआ। अब इसके बाद है लास्ट क्वेश्चन, Question number 6, तो वो भी सिंपल ही है, ठीक है। तो चलो आप इसको देख लो, फिर हम चलते हैं आगे।
चलिए बच्चों अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स को सॉल्व करते हैं। तो देखिएगा इसमें हमें क्या करना है, तो यहाँ पे हमें Quadrilateral का कंस्ट्रक्शन करना है, Quadrilateral P Q R S का, ठीक है, जिसमें पी क्यू का लेंथ कितना 3.5 सेंटीमीटर, क्यू आर कितना बच्चों 5.6, उसके बाद आर एस कितना है 3.5, मेजर एंगल क्यू कितना है 110 डिग्री, फिर आर कितना है बच्चों 70 डिग्री। ओके, अब आगे देखो क्या लिखा है कि if it is given that Quadrilateral P Q R S is a parallelogram, which of the given information is unnecessary. यानी अगर ऐसा दिया होता कि ये जो हमारा Quadrilateral है ना बच्चों, अगर ये पैरेललोग्राम है तो फिर आपको ये बताना है कि कौन से इंफॉर्मेशन अननेसेसरी है, ठीक है। तो इसको हम लोग बाद में देखेंगे, पहले एक कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं, ठीक है। चलो रफ फिगर बनाया जाए, Quadrilateral P Q R S, ठीक है। तो इसका नाम लिख लो इधर पी क्यू आर एस, ठीक है। देखो बच्चों यहाँ पे क्या क्या दिया है, तो पी क्यू आपका है 3.5, तो ये हो गया जी 3.5 सेंटीमीटर का। फिर लेंथ ऑफ क्यू आर कितना है 5.6, ये हो गया 5.6 सेंटीमीटर का। फिर आर एस कितना है 3.5, ये देखो आर एस। फिर मेजर एंगल क्यू कितना है 110 डिग्री और आर कितना है बच्चों 70 डिग्री, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन की मदद से हमें Quadrilateral बनाना है, तो बना सकते हैं। चलिए ले लीजिए, स्केल ले लीजिए, प्रोटेक्टर ले लो, फिर ये कंपास ले लो, फटाफट से कर लेते हैं। नोटबुक में करते जाइएगा मेरे साथ साथ, ठीक है। सबसे पहले बेस बनाना होता है, क्यू आर कितना है 5.6 सेंटीमीटर, तो आपको स्केल लेना है ऐसे 5.6 सेंटीमीटर का, इस प्रकार से एक लाइन बना लो। चलो बना लीजिए आप लोग, बना लिया, चलो अच्छी बात है। फिर देखो बच्चों एंगल क्यू जो है वो कितने डिग्री का है 110 डिग्री का, तो ले लो अभी आपका ये प्रोटेक्टर और यहाँ पे 110 डिग्री का एंगल बनाना। 110 कहाँ पे आएगा, 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100, 110 यहाँ पर आएगा, ठीक है। आप लोग अपनी नोटबुक में करते जाइएगा अच्छे से मेजरमेंट करके, तो मेरा एंगल कुछ यूं बनेगा, ठीक, समझ गए कितना 110 डिग्री। एंगल आर कितना है 70 डिग्री, तो चलो फिर इधर रखते हैं और 70 डिग्री का एंगल बना लेते हैं। यहाँ पे रखना और 70 डिग्री काउंट कीजिएगा, 10 20 30 40 50 60 70। ओके, मेरा तो इधर आ रहा है, अब आपका देख लो किधर आ रहा है, आप अपने हिसाब से देख लीजिए। ठीक बच्चों, ये कितना है 70 डिग्री, तो हमने यहाँ पे 70 डिग्री का एंगल बना लिया।
ठीक है, फिर उसके बाद हमें क्या करना चाहिए, तो देखो बच्चों हमारे पास क्यू आर तो है, अब हमको पी एस चाहिए, तो ये कैसे मिलेगा, तो अभी आपको क्या करना है, देखो ये यहाँ से यहाँ तक कितना है 3.5 सेंटीमीटर, तो अभी आपको कंपास में ना 3.5 सेंटीमीटर का डिस्टेंस लेना है, ले लीजिए अच्छे से मेजर करके 3.5 सेंटीमीटर का डिस्टेंस। फिर यहाँ पे रख करके एक आर्क इधर लगाना और यहाँ पे रख करके एक आर्क इधर लगाना, ठीक है, क्योंकि देखो ये भी है 3.5, ये भी है 3.5, तो लगा दीजिए। चलिए इधर भी हमने ये आर्क लगा दिया और इधर भी लगा दिया, ठीक है। और तब जाके हमको क्या-क्या मिले बच्चों, तो यहाँ पे हमको पॉइंट पी मिला और इधर से हमको पॉइंट एस मिला, बराबर। अब हम क्या करेंगे, तो इसको और इसको ज्वाइंट कर देंगे, ठीक है। ये कुछ ज़्यादा ही ऊपर चला गया, थोड़ा ये नीचे रहना चाहिए था, इसके सीधे में यहाँ पर आएगा, ठीक है। चलो अभी इन दोनों को आप लोग ज्वाइन कर दो सीधे सीधे, ठीक। कितना है ये 3.5 सेंटीमीटर, ये कुछ टेढ़ा मेढ़ा लग रहा है ना बच्चों, रुको मैं थोड़ा इसको चेंज करती हूँ, मुझे अच्छा नहीं लग रहा। यहाँ पे आया ये, ठीक है, तो ये कहाँ पे आएगा, ये वाला आर्क, हाँ लगभग लगभग इधर आएगा, ठीक है, रुको, यस यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है बच्चों, समझ गए। चलो ये आपका एस हो गया, तो पी क्यू आर एस ये कितना है 3.5 सेंटीमीटर और ये भी कितना है 3.5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो देख लीजिए हमने यहाँ पे Quadrilateral का कंस्ट्रक्शन तो कर दिया था, मतलब कर दिया है, जो क्वेश्चन में दिया था वो तो हमने कर दिया, बराबर। अब यहाँ पे आगे वाला पढ़ो क्या लिखा है कि अगर ये Quadrilateral क्या होता, पी क्यू आर एस क्या होता बच्चों, पैरेललोग्राम होता, तो फिर यहाँ पे कौन सी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो ऐसे अननेसेसरी ही दी गई है, मतलब अगर ये नहीं दिया रहता ना तो भी हम लोग बहुत ही आसान तरीके से क्या कर सकते थे, इस प्रकार से कंस्ट्रक्शन कर सकते थे। तो अब आप इसको अज्यूम कर लो कि ये क्या है आपका पैरेललोग्राम है, ठीक है। पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी क्या होती है बच्चों, सामने वाले जो साइड्स होते हैं वो कॉन्ग्रुएंट होते हैं, बराबर। तो देखो अगर ये वाला साइड पी क्यू कितना है 3.5 सेंटीमीटर, तो आर एस भी कितना होता है 3.5 सेंटीमीटर, यानी ये इन्फॉर्मेशन फालतू में दी गई है। देखो खाली बस ये रहता, मतलब ये रहता तो भी तो चल जाता ना, बस अगर पी क्यू दिया रहता तो हम अपने आप से ये समझ जाते कि कितना है, ये भी इतना ही है, ये भी 3.5 सेंटीमीटर ही है, है ना। तो अननेसेसरी इन्फॉर्मेशन में एक तो ये वाला आ जाएगा लेंथ ऑफ आर एस, बराबर। चलो मैं इधर लिखते जाती हूँ कि if it is, if it is given that, given that, अगर मान लीजिए ऐसा, अ, दिया होता कि Quadrilateral P Q R S is a parallelogram, अगर ये पैरेललोग्राम है then unnecessary information जरा देख लो, अननेसेसरी इंफॉर्मेशन, R. पहला तो बच्चों ये लेंथ ऑफ आर एस है ना, ये अननेसेसरी है, तो यहाँ पे हम लिखते हैं length of R S which is equal to 3.5 centimetre. अगर ये नहीं दिया होता तो भी हम लोग आराम से कंस्ट्रक्शन कर सकते थे, ठीक है। और दूसरा यहाँ पे अननेसेसरी क्या है, देखो बच्चों आप लोग जानते हो कि पैरेललोग्राम में क्या होता है, जो एडजेसेंट एंगल्स होते हैं वो क्या होते हैं, सप्लीमेंट्री होते हैं। यानी अगर मैं दोनों को सम करूँ तो कितना आएगा, 180 डिग्री, ठीक है। तो देखो हमारे पास एंगल क्यू है 110, ठीक है। तो ये देखो क्यू और आर दोनों क्या है बच्चों, एडजेसेंट एंगल्स हैं। तो अगर ये 110 है तो ये कितना होता, ये कितना होता, 70 डिग्री हो जाता है ना। मतलब ये इन्फॉर्मेशन ऐसे ही हमको दिया गया था, अगर ये नहीं दिया रहता तो भी हम अपने आप से पता लगा लेते कि ये कितना होगा, 70 डिग्री ही होगा, है ना। क्योंकि हम जानते हैं देखो एंगल क्यू और एंगल आर को प्लस करके कितना आएगा, 180 आएगा। तो एंगल क्यू अगर हमारे पास होता, एंगल आर नहीं होता तो भी हम लोग एंगल आर निकाल सकते थे ना, इसको उस साइड भेज देते तो 180 माइनस 110 हो जाता, यानी एंगल आर हमको कितना मिलता बच्चों, तो 70 डिग्री तो मिल जाता है ना। यानी ये वाला इन्फॉर्मेशन क्या है बच्चों, अननेसेसरी है, तो यहाँ पे लिख देते हैं and angle R which is equal to 70 degree. अगर ये नहीं दिया होता तो भी हम लोग बहुत ही आसानी से ये फाइंड आउट कर सकते थे, ठीक है। तो अननेसेसरी इन्फॉर्मेशन में एक तो ये आ जाएगा, दूसरा ये आ जाएगा, ठीक है बच्चों, समझ गए ना अच्छे से। चलो अब मैं इसको मिटा देती हूँ, इसे आप लोग अपनी नोटबुक में लिख लीजिए अच्छे से, ओके। और इस तरीके से आपका ये जो Practice Set 8.3 है ना बच्चों, ये यहाँ पे कंप्लीट हुआ है ना। चैप्टर नंबर 8 तो हमने कंप्लीट कर लिया। और आपको, अ, ये चैप्टर नंबर 9 के बारे में बता दूं। देखो बच्चों ये जो आपका लेसन नंबर 9 है ना, डिस्काउंट एंड कमीशन, ओके, मैंने ऑलरेडी वो बोर्ड पे करवाया हुआ है, तो वो कहाँ पे अपलोडेड है वीडियो आपको बता देती हूँ, Sk Class चैनल पे अपलोडेड है, तो आप वहाँ पर जाइएगा प्लेलिस्ट में, या फिर यूट्यूब पे सर्च करोगे ना Practice Set जो भी है आपका 9.1 9.2 बाई Sk Class, तो मिल जाएगा आपको, ठीक है। अच्छे से मैंने उधर सॉल्व करवाया है बोर्ड पे, ठीक है। तो बस आप लोग देख लेना वीडियो को, आपको सारी चीज़ समझ में आ जाएंगी। फिर भी कुछ भी डाउट है तो ज़रूर मुझसे, अ, बताइए, फिर मैं कोशिश करूंगी कि आपके डाउट्स को क्लियर कर पाऊँ, ठीक है बच्चों। तो चलो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Okay, good bye everyone.